इसलिए हमारे सरकार से पांच सवाल है। पहला, क्या खट्टर सरकार को भूमाफिया द्वारा लॉकडाउन की अवधि में किए गए रजिस्ट्री घोटाले की जानकारी है? यदि हां, तो इसे सार्वजनिक क्यों नहीं किया जा रहा? सवाल नंबर दो, क्या रजिस्ट्री घोटाले में सरकार में बैठे लोगों व चहेते अधिकारियों का सीधा सीधा हाथ है? यदि हां, तो उनके नाम और चेहरे उजागर क्यों नहीं किए जा रहे? नंबर तीन, क्या अवैध कॉलोनियां काटने, रजिस्ट्रियां और कन्वेंस डीड करवाने, सरकार के खजाने को चूना लगाने के बारे अनेकों शिकायतें खट्टर सरकार के पास आई हैं? यदि हां, तो उन्हें जनता के समक्ष रख दोषियों पर मुकदमा दर्ज कर दोषियों का चेहरा बेनकाब क्यों नहीं किया जा रहा? सवाल नंबर चार, क्या खट्टर सरकार रजिस्ट्री घोटाले की जांच पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के सिटिंग जज से करवाने को तैयार है? सवाल नंबर पांच, क्या मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर सामने आकर सारे तथ्य हरियाणा की जनता से साझा करेंगे या फिर रजिस्ट्री घोटाले को भी शराब घोटाले की तरह ठंडे बस्ते में डाल देंगे? सीधे सवाल ये हैं। उम्मीद है कि हरियाणा की ढाई करोड़ जनता को मुख्यमंत्री माननीय मनोहर लाल खट्टर जी सामने आकर पूरा जवाब देंगे।